आज हम देखेंगे वक्र से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, क्या नीचे दी गई आकृति एक वक्र यानी कर्व है? बहुत से विद्यार्थी यह गलत धारणा बना लेते हैं कि वक्र सिर्फ़ टेढ़ी मेढ़ी रेखाएँ ही होती हैं। वे यह मानते हैं कि सरल रेखा एक वक्र नहीं कहलाती। इस मिथ्या धारणा के कारण वे दिए सवाल का जवाब देते हैं ऑप्शन एक, जो कि एक गलत जवाब है। वक्र की व्याख्या से पता चलता है कि कोई भी रेखा जो कागज़ से बिना पेंसिल उठाए बनाई जाती है, एक वक्र कहलाती है। एक सीधी रेखा भी कागज़ से बिना पेंसिल उठाए बनाई जा सकती है, इसलिए यह भी एक वक्र ही है। सही हल है ऑप्शन दो। इसी तरह याद रहे, कुछ बच्चों को यह मिथ्या धारणा होती है कि सरल रेखाओं से बनी आकृति एक वक्र नहीं होती, लेकिन यह भी एक गलत समझ है। सरल रेखाओं से बनी आकृतियाँ भी वक्र ही होती है। मिथ्या धारणा दो, क्या नीचे दी गई वक्र एक बंद वक्र यानी क्लोज कर्व है? दिए वक्र में बच्चे यह देखते हैं कि यह वक्र एक क्षेत्र को घेर रही है, इसलिए वे सोचते हैं कि दी वक्र एक बंद वक्र है। वे बंद वक्र की व्याख्या को नजरअंदाज कर देते हैं और जवाब देते हैं ऑप्शन एक, लेकिन यह एक गलत जवाब है। बंद वक्र की व्याख्या हमें बताती है कि जिसके सिरे मिले हुए होते हैं, एक बंद वक्र कहलाती है। क्या यहाँ इस वक्र के सिरे मिले हुए हैं? सोचिए सोचिए। सही सोचा, यह वक्र के सिरे मिले हुए नहीं है, इसलिए यह एक बंद वक्र नहीं है। जिस वक्र के सिरे खुले होते हैं, वह एक खुली वक्र यानी ओपन कर्व कहलाती है, इसलिए सही जवाब है ऑप्शन दो। मिथ्या धारणा तीन, नीचे दी गई आकृति देखकर पता कीजिए कि क्या यह वक्र एक सरल वक्र यानी simple curve है या नहीं। बहुत से विद्यार्थी यह गलत धारणा बना लेते हैं कि बंद वक्र स्वयं को काटती है, इसलिए वह एक सरल वक्र नहीं हो सकती, लेकिन यह एक गलत समझ है, इसलिए ऑप्शन दो गलत जवाब है। जब कोई वक्र स्वयं को नहीं काटती तो उसे हम सरल वक्र कहते हैं। अगर हम इस वक्र को देखें तो यह किसी भी स्थान पर स्वयं को नहीं काटती, इसलिए यह एक सरल वक्र है, इसलिए ऑप्शन एक सही जवाब है। तो आज हमने देखी वक्र से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ।